इस देश में मनुष्य को कभी निवास नहीं करना चाहिए। जानिए चाणक्य के इस श्लोक में, यस्मिन् देशे न सम्मानो न वृत्तिर्न च बान्धवाः, न च विद्यागमः कश्चित् तं देशं परिवर्जयेत। जिस देश में व्यक्ति को सम्मान न मिले, जहां आजीविका के साधन उपलब्ध न हो, जहां बंधु बांधव और मित्र न हो, विद्या प्राप्ति के साधन भी न हो, उस देश में व्यक्ति को कभी निवास नहीं करना चाहिए। सम्मान व्यक्ति का जन्म सिद्ध अधिकार है। जहां व्यक्ति को सम्मान न मिले, चाहे वह देश हो, गांव हो या शहर, वहां व्यक्ति को नहीं रुकना अथवा रहना चाहिए। खाली सम्मान से भी बात नहीं बनती। सम्मान से जीने के लिए व्यक्ति को जीविका चाहिए। जहां जीविका के साधन न हो, वहां भी व्यक्ति को नहीं रहना चाहिए। निठल्ले कार्य विहीन व्यक्ति को भला कौन सम्मान देगा? दूसरी ओर चाणक्य यह भी कहते हैं कि जहां ये दोनों चीजें भी उपलब्ध न हो और व्यक्ति के पास अच्छे मित्र और बंधु बांधव भी न हो, उस स्थान पर भी व्यक्ति को नहीं रहना चाहिए, क्योंकि संकट काल में मित्र और स्वजन ही काम आते हैं। इस पर भी जहां विद्या के साधन न हो, जहां अनपढ़ और मूर्ख ही बसते हों, वहां तो व्यक्ति को हरगिज नहीं रहना चाहिए। जहां विद्या नहीं, वहां बुद्धि नहीं। जिसके पास बुद्धि नहीं, उसके पास कुछ भी नहीं होता। विद्याहीन को कौन सम्मान देगा, कौन रोजगार देगा, ऐसे मूर्ख से कौन मित्रता रखेगा। अतः व्यक्ति को सोच समझकर अपने निवास का चुनाव करना चाहिए। यदि आपको चाणक्य की इस नीति से जरा भी सीख मिली हो तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। धन्यवाद।